दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने घर पर inverter Connection कैसे कर सकते हैं, जिससे कि आपको किसी भी इलेक्ट्रीशियन को बुलाने की ज़रूरत ना पड़े, ना उसको कुछ पैसे देने की ज़रूरत पड़े। क्योंकि अगर आप किसी भी इलेक्ट्रीशियन को बुलाते हैं inverter Connection करने के लिए तो वो आपसे कम से कम हज़ार रुपये चार्ज ज़रूर करता है, जो कि वो एक घंटे में ही आपके inverter Connection को करके चला जाता है। क्योंकि inverter Connection बहुत ही ईजी होता है, आसान होता है, इसको कोई भी कर सकता है। बस इसमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, जो आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर आपने वीडियो को कंप्लीट देख लिया है तो आप अपने घर पर खुद से इलेक्ट जो inverter है उसके कनेक्शन आसानी से कर सकते हैं। तो देखिए, अभी हमारे घर में सप्लाई कैसी होती है, वायरिंग कैसी होती है, ये एमसीबी बॉक्स है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये सप्लाई हमारी एमसीबी बॉक्स से जो भी हमारा रूम होता है वहाँ पर आती है। तो पहले हम इसको डायग्राम की सहायता से आपको बता देते हैं कि आपके कनेक्शन पहले कैसे होते हैं, फिर आपको inverter Connection कैसे करने पड़ते हैं। तो देखिए, मेन सप्लाई आएगी आपकी एमसीबी में, और एमसीबी से निकलेगी तो जो भी स्विच बोर्ड होता है उसके स्विच में ये सप्लाई आएगी और स्विच से हमारी जो सॉकेट में सप्लाई जाती है। तो इसी प्रकार से ये हमारा दूसरा बोर्ड है, तो इसमें भी हमने जो जो स्विच है उसमें सभी स्विचों में सप्लाई, फेस सप्लाई जाएगी, और जो सॉकेट लगा हुआ है उसमें हमारी जो स्विच है उससे सप्लाई जाएगी। और इसी प्रकार से जो एमसीबी है उसमें हमारा न्यूट्रल आएगा, और न्यूट्रल जो भी हमारी सॉकेट होती है तो सॉकेट का जो एक दूसरा टर्मिनल बचता है उस सॉकेट में इसका न्यूट्रल कनेक्शन हो जाता है। और उसके बाद हमारा क्या होता है, ये हमारी फेस सप्लाई हो गई, ये हमारी जो न्यूट्रल की सप्लाई हो गई। तो इस प्रकार से हमारी ये वायरिंग हो जाती है। और उसके बाद हमारे पास अगर किसी के यहाँ अर्थिंग है तो अर्थिंग का भी कनेक्शन होता है, और किसी किसी के यहाँ अर्थिंग नहीं होती है। अगर आपके यहाँ अर्थिंग है तो देखिए अर्थिंग क्या होगी, इस प्रकार से आएगी, और जो स्विच जो सॉकेट होती है उसका जो ऊपर वाला बीच वाला टर्मिनल होता है वहाँ पर अर्थिंग को कनेक्ट कर दिया जाता है। तो देखिए इस प्रकार से हमारी जो हाउस वायरिंग है वो कंप्लीट हो जाती है। और उसके बाद जो हमारे स्विच बचते हैं, देखिए ये स्विच का दूसरा टर्मिनल बचता है, उसमें कोई भी हमारा इक्विपमेंट जुड़ा होता है, फ़ैन हुआ, लाइट हुई, या कोई एलईडी बल्ब हुआ, या कोई डेकोरेशन लाइट हुई, वो इसके द्वारा आउटपुट सप्लाई निकलेगी और उससे वो वहाँ पर चालू होती है, बंद होती है। तो अगर आप inverter Connection करना चाहते हैं तो आपको ध्यान देना होता है कि आपको inverter Connection से क्या-क्या इक्विपमेंट चलाना है, तो उस हिसाब से आपको इसके कनेक्शन करने पड़ते हैं। तो अब बात करें inverter की, तो inverter में आपने देखा होगा कि दो लीड निकली होती है, एक ब्लैक और एक रेड, और उसके बाद एक लीड होती है जिसमें ये टॉप लगा होता है जिसको आप चार्जिंग पर लगाते हैं।
तो आपको क्या करना होता है कि जो रेड वाली लीड है उसको ले जाके आपको जो बैटरी होती है उसके पॉजिटिव टर्मिनल पर कनेक्ट करना होता है। तो देखिए इस प्रकार से आप बैटरी के पॉजिटिव पर कनेक्ट कर देंगे और जो ब्लैक वाली लीड होगी उसको आपको बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पर कनेक्ट कर देना होगा। और इसको कनेक्ट करने के लिए आपको इसको नट बोल्ट से अच्छे से टाइट करना होगा इसके बैटरी के कनेक्टर में। इसको बिल्कुल भी लूज़ नहीं रखना है, अगर लूज़ रहेगा तो बैटरी आपकी चार्ज और डिस्चार्ज नहीं होगी। और इसके बाद जो टॉप होता है आपको यहाँ पर बोर्ड में लगाना होता है। तो ये बोर्ड हम चार्जिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं, इस टॉप को यहाँ पर लगाएंगे। तो बोर्ड लगाने से पहले, ये टॉप लगाने से पहले हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको इस बोर्ड में चेक करना है कि आपका फेस किस साइड आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे तो अभी हमने फेस राइट साइड में दिया है तो आपका फेस भी राइट साइड में आना चाहिए। अगर आप अपने घर पर इसकी वायरिंग कर रहे हैं तो आपको टेस्टर से पहले चेक करना चाहिए कि सॉकेट में फेस किस साइड आ रहा है। अगर फेस राइट साइड आ रहा है तो आप इसको टॉप को कनेक्ट कर सकते हैं, अगर फेस लेफ़्ट साइड है तो आपको उसको चेंज करना पड़ता है। तो आपको चेक कैसे करना है, टेस्टर लेंगे और टेस्टर को इसकी पिन में लगाएंगे और देखेंगे अगर टेस्टर राइट साइड में ग्लो हो रहा है तो सही है, और अगर टेस्टर है वो लेफ़्ट साइड में ग्लो होगा, देखिए इस प्रकार अगर लगाएंगे, इस साइड अगर टेस्टर है वो ग्लो होगा तो ये कनेक्शन आपको इसके चेंज करने पड़ेंगे। तो आपको बोर्ड खोलना होगा और बोर्ड खोलने के बाद आपको जो फेस सप्लाई है वो राइट साइड में देना होगा, क्योंकि कई घरों में ये प्रॉब्लम होती है कि जो फेस है वो लेफ़्ट साइड में दे दिया जाता है, जो कि गलत होता है inverter Connection में। अगर आपके इस प्रकार के कनेक्शन होंगे तो inverter सप्लाई है, लाइट जाने के बाद ये सप्लाई आउट आउटपुट में आपको नहीं देगा। तो इस प्रकार से आपको इसको ध्यान रखना है और उसके बाद ही आपको इसको कनेक्ट करना है। अब बात आती है कि inverter Connection को हमें कहाँ कहाँ पर देना है। तो यहाँ पर देखिए जो सॉकेट होती है यहाँ से इसकी आउटपुट सप्लाई निकलती है और इससे हम क्या करते हैं, सिर्फ एक वायर निकालते हैं। न्यूट्रल पहले से जो लगा हुआ है वो वर्क करता है और यहाँ से सिर्फ हम फेस सप्लाई को निकालेंगे। तो यहाँ पर भी अगर हमने कनेक्शन सही किया, राइट साइड में फेस था हमारे सॉकेट में, तो यहाँ inverter में भी राइट साइड में ही फेस आएगा। तो आपको क्या करना है, एक टॉप लेना है और टॉप में आपको जो राइट साइड वाली पिन है उसमें उस वायर को, एक वायर को कनेक्ट कर देना है और इस टॉप में उसको लगाना है। तो जिससे वो जो सब फेस सप्लाई है वो आपकी जो एक वायर है, सिंगल वायर है, उसमें आ जाएगी। और उस वायर को आपको क्या करना है, जो भी जहाँ भी आप उसको यूज़ करना चाहते हैं, जो भी स्विच आप यूज़ करना चाहते हैं, जैसे इस प्रकार ये वाले स्विच हैं, हम इसको inverter से चलाना चाहते हैं, तो आपको क्या करना होगा, ये जो पहले से जो यहाँ पर फेस डला हुआ है, ये वाला फेस है जो सॉकेट में डला हुआ है, तो आप उसको इस जगह से कट कर देंगे। कट कर देंगे तो ये आपकी फ्री हो जाएंगे, यहाँ पर कोई भी फेस नहीं आ रहा होगा।
आपको ध्यान रखना है कहीं भी आपका inverter का फेस और ये फेस एक साथ नहीं होना चाहिए। तो देखिए इस प्रकार से हमने इसको हटा दिया है, यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दिया है। और इसके बाद आप जो जो आउटपुट में आप वायर निकालेंगे इस सॉकेट से, उसको ले जाके आप ये जो स्विच हैं उनमें कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है और जो हमारा मेन फेस आ रहा था उसको यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पर सिर्फ inverter Connection है। तो अगर आप ऊपर वाले स्विच में से किसी और स्विच को चलाना चाहते हैं तो आप वहाँ से जो मेन फेस आ रहा है लाइन का उसको वहाँ से डिस्कनेक्ट कर दें और उसके बाद आप जो inverter का कनेक्शन है उसको वहाँ पर कनेक्ट कर दें। आपको एक साथ दोनों को कनेक्ट नहीं करना है, नहीं तो आपकी बैटरी और inverter ख़राब हो सकता है। तो सिर्फ आपको जो जहाँ पर आप inverter Connection देना चाहते हैं, जो भी आपकी लाइट या फ़ैन है, आपको डिसाइड करना होगा कि हम inverter से क्या-क्या चलाना चाहते हैं। आपको inverter से हैवी लोड नहीं चलाना है, जैसे आपका कूलर हुआ या फ्रिज हुई, इसको नहीं चलाना है। आप सिर्फ लाइट या फ़ैन या ट्यूबलाइट वगैरह ही यूज़ करते हैं। तो जो जो उसके स्विच होते हैं सिर्फ आपको उस स्विच में inverter की सप्लाई को देना है। तो ये हमने सिर्फ आपको एक रूम के कनेक्शन को बताया है। इसी प्रकार से आपके कई रूम होंगे और कई रूम में कई सारे बोर्ड भी लगे होंगे। तो आपको सिंपली यही करना है कि जो भी आपके रूम लगे हुए रूम में बोर्ड हैं और उसमें जो आप इक्विपमेंट चलाना चाहते हैं उसमें आप आसानी से इसके कनेक्शन को कर सकते हैं और आसानी से आप इसके inverter को कनेक्शन कर सकते हैं। न्यूट्रल आपको वहीं से मिल जाएगा, आपको सिर्फ यहाँ से फेस देना होता है और आप इसके जो कनेक्शन है वो इजी हो जाते हैं। तो इस प्रकार से इसके कनेक्शन कर किए जाते हैं और आप आसानी से इसके कनेक्शन को घर पर भी कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान होता है।